नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों BSTC college allotment 2023 को लेकर आप सबके लिए इस समय की बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। BSTC college allotment की पहली लिस्ट दोस्तों अब 30 अक्टूबर को सोमवार के दिन जारी होगी। जी हाँ दोस्तों, सोमवार तक का आपको वेट करना होगा क्योंकि आज भी संभावना थी लेकिन आज लिस्ट जारी नहीं हो सकी। हालांकि सुबह भी अपडेट आई थी दोस्तों, मैंने आपको अपडेट भी किया था कि एक या दो दिन में BSTC की फर्स्ट लिस्ट आई। तो अब सोमवार को 30 अक्टूबर को बोर्ड अधिकारी की तरफ से जो बयान आ रहा है कि सोमवार को फर्स्ट लिस्ट है वो जारी की जाएगी। कितने सीटों पर फर्स्ट लिस्ट आती है? जी हाँ दोस्तों, काफ़ी सारे स्टूडेंट कमेंट करें कि सर जो पहली लिस्ट आती है, टोटल जो सीटें हैं छब्बीस हज़ार सीटों में से पहली जो लिस्ट आती है वो कितनी सीटों पर आती है, सेकंड लिस्ट कितनी सीटों पर आती है, थर्ड लिस्ट कितनी सीटों पर आती है। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं। सबसे पहले मैं BSTC को लेकर बता देता हूं दोस्तों, आपको ज़्यादा मैं यहाँ पर आपका समय नहीं लूँगा, सीधा मैं आपका बोर्ड अधिकारी की तरफ से जो अपडेट है ये दे सकते हैं। विभागीय अधिकारियों का कहना है कि सीट आवंटन की तैयारी चल रही है, एक दो दिन में इसकी प्रक्रिया पूरी कर दी जाएगी। तो दोस्तों चुनाव में ड्यूटी की वजह से, आचार संहिता की वजह से थोड़ा सा समय लगा है। छब्बीस हज़ार सीटों पर एक लाख बीस हज़ार छात्रों का तीन सौ सत्तर डी एल एड कॉलेजों में कॉलेज का आवंटन होगा। ऑफिशियली वेबसाइट पर चलते हैं दोस्तों, इसके बारे में बात करेंगे आगे के। देखिए सबसे पहले बात बता दूं दोस्तों कि जो BSTC की कम से कम तीन लिस्ट तो आपकी आती हैं और कभी-कभी पांच लिस्ट भी जारी हो जाती हैं, लेकिन मिनिमम तीन लिस्ट आपको देखने को मिलेंगी। अब पहली लिस्ट आपकी दोस्तों सोमवार को अगर जारी होती है, हालांकि संभावना है सोमवार को जारी हो जाएगी जहाँ तक है दोस्तों, तो आप चेक करने के लिए आपको सिंपली साइन इन करने लगा। अब बात करते हैं फर्स्ट लिस्ट के बारे में। देखिए फर्स्ट लिस्ट टोटल जो सीटें हैं छब्बीस हज़ार, उसकी नब्बे परसेंट के आसपास सीटें आपकी पहली लिस्ट में भर जाती हैं। तो लगभग इक्कीस हज़ार सीटों पर पहली लिस्ट, फर्स्ट लिस्ट इक्कीस हज़ार सीटों पर जारी होगी। इनमें से दोस्तों इक्कीस हज़ार में से काफ़ी सारे छात्र जो है कॉलेज रिपोर्टिंग नहीं कराते हैं, एंड टाइम पे दोस्तों वो अपना मूड चेंज कर लेते हैं या फिर किसी अन्य कारण से दोस्तों आपकी जो सीटें हैं वो खाली रह जाती हैं, छात्रों को मनपसंद कॉलेज नहीं मिलती है। तो दोस्तों ऐसे में इक्कीस हज़ार में से मान लीजिए अगर आपकी पाँच सौ सीट खाली रह जाती हैं तो आपकी सेकंड लिस्ट बाकी की पाँच हज़ार प्लस आपकी जो फर्स्ट लिस्ट में से कुछ सीटें खाली रहेंगी उनको जोड़ने के बाद आपकी सेकंड लिस्ट जारी की जाती है। यानी कि इक्कीस हज़ार के आसपास सीटों पर दोस्तों पहली लिस्ट आती है और इक्कीस हज़ार में से मिनिमम बीस हज़ार सीटों पर कॉलेज में एडमिशन हो जाता है। सिर्फ एक हज़ार या पाँच सौ सीट खाली बचती हैं। उसके बाद दोस्तों आपकी सेकंड लिस्ट आती है साढ़े पाँच हज़ार के आसपास सीटों पर। फिर दोस्तों आपकी थर्ड लिस्ट आती है तीन हज़ार के आसपास सीटों पर। तो इस प्रकार से दोस्तों आपकी लिस्ट जारी करने का प्रोसेस रहता है और इनमें जो अंतराल रहता है सात से दस दिन का रहता है, यानी कि फर्स्ट लिस्ट आने के दस दिन के बाद ही सेकंड लिस्ट आई, क्योंकि कॉलेज रिपोर्टिंग करानी होती है, तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये फीस जमा करानी होती है। कॉलेज में ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन रिपोर्टिंग होती है दोस्तों, आपको कॉलेज भी जाना पड़ता है सभी डॉक्यूमेंट लेके, तो थोड़ा सा समय लगता है। अब आपकी जो पहली लिस्ट है दोस्तों तीस अक्टूबर को, यानी कि सोमवार के दिन आपकी पहली लिस्ट आएगी दोस्तों। कल बिल्कुल भी जारी नहीं होगी क्योंकि कल रविवार है, तो कल तो लिस्ट आने की बिल्कुल भी संभावना नहीं है। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको एक दिन और वेट करना पड़ेगा और इसके आगे का जो प्रोसेस है वो भी मैं आपको बताऊंगा कि कॉलेज में रिपोर्टिंग कैसे कराते हैं। उसके लिए मैं आपको कल अलग से एक वीडियो बना दूंगा कॉलेज रिपोर्टिंग को लेकर और डॉक्यूमेंट को लेकर। जी हाँ दोस्तों, आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।